नमस्कार दोस्तो मैं डॉक्टर राउराने आई रिवेज शास्त्र इस यूटीब चानल पर आप सभी का बहुत सारा स्वागत दोस्तो वात दोश संबंदित बीमारिया आजकल काफी सारे लोगों को होते हुए देखी जाती है जब शरीर में वात दोश बढ़ता है वायू बढ़ता है तो उसका जो इंपक्ट है वो जादा करके जॉइंट्स के उपर होता है जोडों में दर्ध होना, गुटनों में दर्ध होना, कमर में दर्ध होना, नेक में दर्ध होना, जो अपने small joints होते हैं, उसमें दर्ध करना, पुरा शरीर दर्ध करना, नीन नहीं आना, ऐसे अलग-अलग लक्षन जो होते हैं, वो हमारे शरीर में वायू या फिर वात दोश बढ़ने के वज़े से होते हैं तो ऐसी अगर आपकी condition है आपके शरीर में वातदोश अगर बढ़ रहा है तो उसको कम करने के लिए एक simple homemade recipe आपको मैं इस वीडियो में बतने जा रहा हूँ घर पर ही आप ये पाक कुरूती या फिर recipe बना सकते हैं ये पदार्त बना सकते हैं और उसका सेवन कर सकते हैं उससे आपके शरीर में जो वायू बढ़ रहा है वातदोश बढ़ रहा है वो कम होने के लिए definitely आपको फायदा होगा तो ये recipe कैसी बनानी है क्या-क्या आपको यूज करना है वो आगे चलकर हम इस वीडियो में देखेंगे आगे जाने के पहले दोस्तो अगर आप हमारे आईवेच शास्त्र इस YouTube चानल पर अगर नए है तो हमारा चनल सब्सक्राइब करके रखिए बाजो में नोटिफिकेशन का बेल आइकन है उसे दबा के रखिए जिससे कि हम जब नया वीडियो अपलोड करेंगे वो आपके मोबाइल में आपको त करेंगे और वो जो रोटी है वो सेकेंगे जिससे आपको फाइदा होने वाला है हम बाजरे की रोटी यह आपको बनाने को बताएंगे कैसे बनानी है और उसमें कुछ चीजे जो है वो हम एड करने वाले हैं देखिए दोस्तो जब शरीर में वात दोश बढ़ता है वायू बढ़ता है तो मैंने जैसे बताया आपको कि बहुत सारी दिक्कते आती है जैसे कि जॉइंट पेन आर्थराइटी या फिर पेट साफ नहों पेट फूलना पेट में हलका हलका दर्द बना रहना नीन नहीं आना ऐसे बहुत सारे दिक्कते जो होती है वो शरीर में वात और अफ देखेंगे जब आप समझो फैन के नीचे बहुत ताइम तग अगर बैठें तो यह जो फैन्डा गून होता है उसके व्याइज से शरीर में वातदोश की वृद्दी होते हुए देखी जाती है उसी के साथ वातदोस जी हो है वो रुक्षगुन के वज़े से भी बढ़ता है रुक्षग मैंने क्या है कि ड्राइनिस शरीर में क्या करता है वातदोस शरीर को ड्राइ करता है आज कल आप देखेंगे कि बहुत सारे देखे जाते हैं कमर के जो हड़ीया होती है उसमें घिसा रहा होता है वो डीacción होता है ऑस्ट्योफञ्ट फॉर्मेशन होता है जो बीच में डिस्क होती है उसका डीजन्रेशन होने के व्यएसे वज़े भाह निकल जाती है या फिर घुटनों के जो काटिलेज जो होते हैं वो घिज जाते हैं तो ये सब चीज़े क्या होते हैं ये सब दिजनरेटिव प्रोसेस जो होती है वो वायो के रुक्षगुन बढ़ने के वए से या फिर वायो जो शरीर में ड्राइनेस पैदा करने वाला जो गुन होता है उ ये रुक्षगुन के अपोजिट स्निग्द गुन वाली होगी। जाने रुक्षग जो रहता है उसका अपोजिट आईरवेद में स्निग्द बताया गया है। तो स्निग्द और उष्ण ऐसे गुणों से यूगत होने के वैसे आपके शरीर में जो वात दोश बढ़ रहा है उसे कम करने में ये रोटी जो है वो आपको फायदा देगी। तो दोस्तों ये रोटी कैसी बनानी है इसका practical demonstration अभी हम देखेंगे। दोस्तों ये बाजरे की रोटी बनाने के लिए हमें जो इंग्रेडियंस लगेंगे वो आपके सामने है। बाजरे की रोटी के लिए बाजरे का आटा लगेगा आपको। लसून, एक रोटी के लिए आप 3-4 लसून की कलिया ले सकते हैं, पाउचमच धनिया पाउडर, पाउचमच जीरा पाउडर, 2-3 चुटकी हिंग और सफेद तील, जो वाइट वाले तील होते हैं, उसे आपको लेना है, और भी एक इंपोर्टन चीज यहाँ पे हम लेने वाल है, वो है गंदर्व हस्त्यादी एरेंड तेल, हाँ दोस्तों, यहाँ पे हम गंदर्व हस्त्यादी एरेंड तेल, इसमें इस बाजरे की रोटी बनाते समय, इसमें मिलाएंगे, इससे क्या होगा, कि इससे आपके जो पेट में वात बढ़ रहा है, वायू बढ़ रहा है, उसका शमन होगा वो कम होगा और आप देखेंगे कि एरेंड तेल जो होता है उसे लेने में काफी कटना ही होती है लेकिन इस सोरूप में अगर आप लेते हैं तो आपको उससे डेफिनेटली फाइदा हो सकता है अभी हम क्या करेंगे एक एक करके जो भी इंग्रेडेंट्स है वो सब इस बाजरे के आटे में हम मिलाएंगे ये सब चीज़े जो है जैसे की हींग है जिरा है लसून है धनिया है ये सब चीज़े जो है ये उश्न होती है पहले मैंने आपको बताया कि जो वायू होता है वो शीत गुन से यूगत होता है और उसके उपर अगर एक करने के के लिए हम लोग उष्ण गुंड अगर डालते हैं तो उससे बात का शमन होता है तो इस प्रकार से ये अलग-अलग मसाली के जो पदार्त है उसे हमने यहां पर किया है इसके बाद इंपोर्टन जो दवाई इस आटे में हम लोग मिलाएंगे वह है गंदर्व हस्त्यादी एर जरी लेंड तेल कैस्टर ये मिला सकते हैं ठीक है एक रोटी के लिए एक चमत्व यांने फाय ए एमेल तक आप एस्टर आट इस रोटी बणाने के लिए यूज कर सकते हैं शुरूआत में जैसी कि पहले ही बार आप बना रहे हैं तो आधा चम्मत पहले डालिएं उसके बा रोटी के उपर आप ऐसे सफेद तील जो होते हैं वो भी डाल सकते हैं सफेद तील भी उष्ण होते हैं और वाद के दिये अच्छे होते हैं और जो शरीर की हड्डिया होती है उन्हें भी नरीश्मेंट देने के लिए काफी अच्छे साबित होते हैं तो देखें दोस्तो इस प्रकार से आपकी बाजरे की रोटी तैयार हुई है इसमें हमने सभी प्रकार की उष्ण द्रव्य डाले हैं जिससे कि आपके पेट में जो गैस बढ़ता है उसका शमन होगा वो कम होगा और इसमें हमने गंदर्व हस्तेयादी एरेंड तेल भी डाला नहीं हो रहा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको एमेजोन की लिंक दी है वहाँ पे क्लिक करके भी गंदर्व हस्तेयादी एरेंड तेल आप खरिच सकते हैं और उसे इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप सिंपल कैस्टर आइल भी यूज करेंगे तो भ आपको आर्थराइटिस है आपको आमवात है आपके जोडों में दर्द हो रहा है तो ऐसे अगर आपको समस्या है तो ऐसी आप रोटी बनाईए और उसका सेवन करिए जिससे की आपको निश्चित लाब होगा दोस्तो यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो यह लाइक करिए नीचे लाइक का बटन है उसे प्रेस करिए आपके फ्रेंड सरकल में वाटसैप ग्रूप में फेस्बूक में इस वीडियो को जरूर शेयर करिए दोस्तो अभी यही पर रुखता हूँ आगे चलकर कुछ नया वीडियो आपके लिए लेके आओंगा तब तक ज्ता हुत को हूँ यह भी बांगो कोछियो एकी खोष lun के र respectively अभी हाक ल और फिर अधक सकते लिएएम को जांगा उता हुता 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 हुता.